करोना वायरस की दूसरी लहर ने भारत में कहर बरपा दिया है बीते दो तिन दिनों की कमी के बाद एक बार फिर से करोना के नए मामलों में बड़ी उच्छाल देखने को मिली है भारत में करोना की दूसरी लहर ने अब तक के सारी रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं और एक दिन में बुधवार को 4.1-2 लाख से अधिक नए केस और करीब 4,000 मौते हुई है बता दे की करोना महामारी की शुरुआत के बाद से एक दिन में मिलने वाले करोना केस और मौतों की यह स्वार्धिक संख्या है स्वास्तमंत्राले के मताबिक देश में बुधवार को 24 गंटे में करोना वाइरस के 4,12,618 नए केस सामने आए वहीं एक दिन में COVID-19 से रिकॉर्ड 3,982 लोगों की मौत के बाद इस बिमारी से जान गवाने वालों की संख्या 2,30,010 से अधिक हो गई है केंद्रे स्वास्तमंत्राले ने बताया कि इन नए मामलों के बाद COVID-19 के कुल मामले बढ़कर 2,10,64,862 हो गए है बता दे कि इससे पहले 30 अपरेल को एक दिन में 4 लाग से अधिक करोना केस आये थे सीरिम इंसिट्यूट ओफ इंडिया के सीई-ओ आदर पुनावाला और उनके परिवार को Z-Plus शरीनी की सुरक्षा दिये जाने की मांग वाली अर्जी बॉम्बे हाई कोट में दायर की गई है इससे पहले केंद्र सरकार ने पुनावालों को वाई शरीनी की सुरक्षा दी थी बीते बुधवार ही केंद्रे ग्रह मंत्राले ने इस संबंध में नोटिफिकेशन भी जारी किया था पुनावालों को मिली वायश रेनी की सुरक्षा पूर्य देश में लागो है सीरम इंसिट्यूट आफ इंडिया भारत में करोना वैक्सीन की सप्लाई करने वाली सबसे बड़ी कमपनी है फिलाल देश में चल रहे टिका करन अभ्यान में से 90% टीके सीरम की वैक्सीन की कोवी शील्ड के ही लगे है इसके अलावा भारत बायोटेक की ओर से भी कोवैक्सीन नाम की करोना वैक्सीन की सप्लाई की जा रही है देश में वैक्सिनीशन के अभ्यान को आगे बढ़ाने में इन दोनों ही कम्पनियों के एहम भूमिका है उत्रप्रदेश के पंचायत चुनावों के नतीजों ने भारतिय जंता पार्टी बिजेपी के लिए एक खत्रे की घंटी बचा दी है करोना महमारी के मौझूदा संकट से जूज रही केंद्र सरकार और राज्य सरकार के लिए अगले साल विधान सभा चुनावों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है इस राजनितिक गतिवीधियों से अवगत लोगों के अनुसार सरकार ने अविधाय को और सांसदों से कहा है कि वे सोशल मीडिया पर किसी भी आत्म प्रचार से पहले ऑक्सिजन प्लांट्स अस्पताल के बेट बढ़ाने और दवाओं की खरीद को बढ़ाने के लिए कोश देश में 270 किलोमीटर लंबी टरनल बनाने की उचना है इसमें 135 किलोमीटर की डीपी आर बनाई जा रही है उनका निर्मान कारे 2026 तक पूरा करने का लक्षय रखा गया है टरनल निर्मान के जरिये देश के बौरडर तक साल भर रोड कनेक्टिविटी बनी रहेगी वहानों अक्सिजन पुल बनाएगी यह पुल जिला धिकारियों की निगरानी में काम करेगा जिला धिकारी के पास ही कोबिड मरीज की गंभीरता को देखते हुए तैकरने का धिकार होगा कि उसे घर पर ऑक्सिजन देना है या नहीं फिलहाल सभी जीले को स्वास्त विभाग ने 20- अक्सिजन सलेंडर का कोटा दिया है दिल्ली में 50,000 से अधिक मरीज होम आइसुलेशन में है अभी अगर उन्हें ऑक्सिजन की जरुवत पड़ती है तो वह अस्पताल की तरफ भागता है जिससे वहां बैट भर जाते हैं सरकार घर पर ही ऑक्सिजन उपलब्ध कराकर अस् हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें